Hello friends, welcome to my YouTube channel दोस्तों आज मैं इस वीडियो में आपको कच्चा प्याज खाने के amazing health benefit के बारे में बताने जा रहे हूँ कच्चा प्याज, calcium और zinc का खजाना है इसमें iron, magnesium, phosphorus, potassium, copper, magnesium और selenium भरपूर माता में पाए जाते हैं ये protein, vitamin A, vitamin C, vitamin D, vitamin E, vitamin K, thymine, riboflamin, folate, vitamin B6, vitamin B12, omega 3 fatty acid का good source है तो चली जानते हैं कच्चा प्याज खाने के amazing health benefit कच्चा प्याज हमें cancer जैसी भेंकर बिमारी से दूर रखता है इसमें मौजूद organo sulfur हमें cancer से बचाता है ये prostate cancer होने के खत्रे को भी कम करता है और cancer को बनाने वाले cell को रोकता है दोस्तो अगर आप मोटापे से परिशान हैं तो कच्चा प्याज आपके लिए बहुत फैदामंद है प्याज में एक ऐसा तत्व होता है जो हमारे बॉड़ी में मौजूद metabolism और carbohydrate को तेज करके फैट को जल्दी burn करता है अगर आप भी मोटापा से चुटकारा पाना चाहते हैं तो अपने डाइट में कच्चा प्याज का सेवन जरूर करें कच्चा प्याज हमारे बॉड़ी और हमारे माइंड को हेल्दी रखने में बहुत हेल्फुल है यह हमारे बॉड़ी को हेल्दी रखता है और हमें लंबी आयू यानि की दीर्द आयू जीने में हमारी हेल्प करता है कच्चा प्याज diabetes के रोगियों के लिए भी किसी वर्दान से कम नहीं इसमें fiber, potassium, iron, vitamin जैसे कई पोशक तत्व होते हैं जो sugar के रोगियों के लिए काफी फायदा मन होता है इसमें एक ऐसा तत्व पाया जाता है जो blood sugar level को normal रखने में काफी helpful है अगर आप नींद नहीं आने या फिर कम आने की समस्या से परिशान है तो आपको कच्चा प्याज खाना सुरू कर देना चाहिए क्योंकि इसमें एक ऐसा chemical होता है जो हमें गैली नींद देता है कच्चा प्याज गठिया के रोगयों के लिए भी बहुत फैदा मंद है आप कच्चा प्याज का सेवन करने के साथ सरसो के तेल और प्याज का रस मिलाकर जोडों पे लगाए इसे जोडों का दर्द और सूजन दोनों ठीक होगा कच्चा प्याज हमारे बालों के लिए भी टॉनिक की तरह काम करता है आप कच्चा प्याज का रस रात में सोने से पहले अपने बालों के जड़ों में लगाएं और सुबह उसको धोलें इसे हमारे बाल स्ट्रॉंग होते हैं, चमकदार बनते हैं और लंबे होते हैं अगर आपको पत्री के शिकायत है तो कच्चा प्याज आपके लिए बहुत उपयोगी है कच्चा प्याज के रस को चीनी में मिलाकर शर्बत बनाकर पीने या प्याज का रस सुभा खाली पेट पीने से पत्री में निजात मिलती है गर्मियों के मौसम में प्याज खाने से लू नहीं लगती है लू लगने पर प्याज के दो चमच रस को पीने से काफी अराम मिलता है इसलिए अगर आपको लू लग जाए तो कच्चा प्याज का सेवन जुरूर करें कच्चा प्याज पैन किलर का भी काम करता है periods के दोरान होने वाले दर्द को ये कम कर देता है आप period सुरू होने से 6-7 दिन पहले से कच्चा प्याज का सेवन सुरू कर दें आपको दर्द में बहुत आराम मिलेगा अगर मुँ में आने वाली बद्बु को छोड़ दें तो कच्चा प्याज हमारे दातों और मुँ में होने वाले infection को रोगता है और mouth cancer की संभावना को ये खत्म करता है dart spot और pigmentation को भी कच्चा प्याज कम करने में काफी helpful है आप दही के साथ प्याज का paste बना कर skin पर apply कीजिए आपको बहुत लाब होगा पेसाप सबंदी रोगों में भी कच्चा प्याज काफी लाब कारी है इसके लाबा कच्चा प्याज कई अन्य सारी रिख समस्याओं जैसे मोटिया बेन, सिर दर्द, कान दर्द और साब काटने पर भी इसका प्रयोग किया जाता है तो देखा दोस्तों कच्छा पैज हमारे लिए कितना helpful कितना benefit देता है हमें इतने सारे health benefit जानने के बाद I am sure आप इसे जरूर अपने diet में शामिल कीजेगा आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा प्लीज प्लीज इसे like करना ना बुलें इस तरह के और वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल को subscribe कर लिजे ताकि कोई भी वीडियो आप आगे मिस ना करें मेरे वीडियो को आप अपने family और friend की भी जरूर शेयर कीजे और comment box में जाके comment जरूर करें Thank you